ये कहानी है माफिया जगत के पावरफुल लोगों में से एक मेयर लांसकी की। एक ऐसा इंसान जिसके साथ माफिया जगत से जुड़ा हर आदमी काम करने का सपना रखता था। मेयर लांसकी अपराद की दुनिया में इतना सक्सेस्फुल था कि हर कोई उसका फैन हो गया था। 4 जुलाइ 1902 में जनमे मेयर लांसकी का पूरा नाम माया सुत्रलांसकी था। उसका जरम ग्रोडनो बेलारूस में हुआ था जो की उस समय रश्यन एंपाइर का पार्ट था। उसके पेरेंस पोलिश जीव से जिसकी वज़ा से उन्हें बहुत सारे वाइलेंस का सामना करना पड़ा था। जिससे परशान होकर उन्होंने फैसला किया कि वो रश्यन एंपाइर को छोड़ कर अपने लिए एक नई दुनिया बसाएंगे। और साल 1911 में उनकी फामिली मेनहाटन माउश्षिफ्ट हो गई। बहुत छोटी सी उम्बर में ही लैंस की नपराद की दुनिया में अपना पहला कदम रख दिया था। लोग उसे लड़ाई, मार पीट करना, उन्हें धमकाना, उनसे हफता वसूलना ये सब उसकी आदत हो गई थी। लेकिन साल 1911 के एंड में जब उसकी मुलाकात एक और नोटोरियस जीविश मॉंस्टर बक्सी सेर्गल से हुई, तो उसकी लाइफ चेंज होने लगती है। जब एक बार लैंस के अपते स्कूल से वापस आ रहा था, तो उसने देखा कि सियर्जुल एक लड़ाई में फसा हुआ है। कुछ लोग सियर्जुल को मार रहे थे, तब ही वो वहाँ जाता है और उसकी हेल्प करता है, और यहां से उनकी दोसी की शिरुवात होती है। और उसके बाद से ही दोनों ने दोसी की और एक इलीगल काम करना शुरु कर दिया था। दोनों क्रिमिनल ने Bugs and More नाम का मॉब ग्रूप बढ़ाया, जो कि देखते ही देखते मैनहाटन का सबसे पावरफुल जिविश मॉब ग्रूप बन गया। इस ग्रूप के अंदर वो राकेटिंग, एक्स्टॉशिन, मनी लॉंडरिंग, कार्ट थेफ्ट और बर्गलरीज जैसे अपराद करते थे। और इसमें उन्होंने लोगों का मर्डर करना भी आड़ कर लिया। दोनोंने साथ मिलकर बहुत सारे अपराद किया। दीरे दीरे लांज की बहुत अमीर हो गया। उसने अपना बहुत सारा काला पैसा इधर उधर चुपाया और साल 1970 तक उसकी कुल संपत्ती 300 मिलियन तक आग गयी थी। लेकिन उसको एक और डर था कि अगर इंकम टैक्स ने उसके इस काले पैसे का पता लगा लिया तो उसे जेल हो जाएगी। इसलिए वो इसराइल भाग गया। हाला कि इसराइल में भी उसे भगा दिया गया और वो यूएस वापस आ गया। और साल 1973 में उसे टाक्स ना देने और काला पैसे रखने का दोशी ठहराया गया और उसे जेल हो गई थी। लेकिन उसी दोरा उन उसकी ह काफी खराब हो गई और उसे बेल मिल गए। और वो अपने घर फ्लॉरिडा वापस आ गया। लांसकी के जीवन के कुछ आखरी साल उसके घर मायमी बीच फ्लॉरिडा में ही भी थे। और वही 15 जैनुवरी 1983 में 80 साल की उम्र में लंग कैंसर होने की वज़ा से उसकी मौत ह होगे। लांसकी के एक पतनी और तीन बच्चे थे। FBI का मानना है कि उसकी अभी भी 300 मिलियन डॉलर्स की संपत्ती है जो कि उसके हिडन बैंक अकाउंट में जमा है। हाला कि अभी तक FBI उसका पता नहीं लगा पाई है। और ऐसे ही एक माफिया अंडर वर्ल की स्टोरी पर कीजिए। दोस्ते के साथ शेर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जिड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल बॉलिग्राथ स्टूडियोस को.